नमस्कार आपके साथ नहूंँ अपूर मिश्रा मेरे साथ मौझूद है इंद्र मोहन और बहुत बड़ी खबर हम आप लोग को सामने लेकर आए हैं और ये बहुत बड़ी खबर है मद्द प्रदेश का जो सियासी नाटक इतने दिनों से चल रहा है ना सरकार का वो कल शाम को पांच बजे पुरी तरीके से खतम हो जाएगा और कल शाम को पांच बजे पता चल जाएगा कि मद्द प्रदेश में कमनला सरकार बचेगी या फिर कमल की सरकार बनेगी इंदमोन ने मेरे साथ क्या खबर है इंदमोन? जब इस मसले पर बहस चल लही थी कि क्या वहां की सरकार गिरा दी जाए तमाम तरह के हथकंडे अपनाए जा रहे थे कमलनाद सरकार की तरब से कि किसी तरीके से सरकार को मौका मिल जाए जैसे लास्ट उन्होंने किया था कि 26 तारिक तक के लिए वक्त मिल गया था कोरोना वार सुना दिया गया है कि कल शाम को पांच बजे कमलनाद सरकार का फ्लोर टेस्ट होने वाला है और इस फ्लोर टेस्ट में यह तैह हो जाएगा कि उनकी सरकार मध्यपरदेश में रहेगी या एक बार फिर से वहां पर बीजेपी की सरकार बनने वाली है जो मौझूदा समीकरंड दिख रहे हैं अगर आप जो से कह रहे हैं कि विधायक जो बैंगलोर में मौझूद हैं अगर वो आपाते हैं तो ठीक अगर वो नहीं आपाते हैं तो कैसे फ्लोर टेस्ट में क्या समीकरंड बनेंगे अगर वो नहीं आपाते हैं तो उन्हें एपसेंट मान लिया जाएगा तो उसमें भी कमलनाथ की सरकार गिरती है अगर वो आते हैं और क्रॉस वोटिंग कर लेते हैं तो भी सरकार गिरती है खत्रा बहुत बड़ा मंड़ा रहा है अब बकरे की मां कब तक भी बिल्कुल यह ब रखे 228 में 115 का इनको बहुमत साबित करना है अभी इनके पास अगर आप माने तो 200 बिधायकों की प्रभावी संख्या 222 है क्योंकि 6 का इस्तिफा भी हो गया है चे का इस्तिफा मान गया तो 222 में से इनको नम्मर चाहिए 112 है इस 112 में अभी सदन में इनके पास जो साथ अन्य जीते हुए थे उसमें BSP के दो बिधायक SP का इक और चार निर्दलिये हैं जिन्होंने कमलनाथ सरकार को समर्थन किया था लेकिन अभी BJP की जो नम्मर है वो अल्लेडी 107 है तो ऐसे में अगर ये बिधायक एपसेंट हो जाते हैं तो इनकी नम्मर घटके हो जाती है सिर्फ बेरानवे अगर बिधायक ही रहेंगे तो सरकार और लेटी अल्पमत में सरकार गिर जाएगी तो इसके लिए बड़ी दिक्कत की बात है कि कमलनाथ किसी भी तरीके से ये सरकार अभी बचा नहीं सकते क्योंकि अगल बाइस मेंसे 16 भी थाइको को आप 6 का स्तिफा मान लिया गया है ौर 16 को मैं मान लेता हूं कि इन्हें यह absent ही है अगर इसिका आफार जादा लग भी तो 228 में 16 को और आप कम कर दें तो यह नम्मर हो 211 212 के आसपास 107 बिधायकों का आपको समर्थन चाहिए अपनी मैजोर्टी साबित करने के लिए और 107 बिधायक तो भी BJP के पास है पहले से ही और इनका नमर जब आप इनके नमर्स को कम कर देंगे तो इनका नमर घटके हो जाएगा 92 तो अगर 92 बिधायकों से तो ये सरकार को बिल्कुल ये बिल्कुल बचेगी नहीं जबके हमने वहां देखा था कि दिखबिजे सिंग भी गये थे लगातार वहां बैठे वे थे ये कहा जा रहा था आज सुप्रीम कोट में भी या मुद्दा उठा कि क्या इन बिधायकों के पर प्रेशर बनाया जा रहा है उसमें ये भी कहा गया सुप्रीम कोट की तरह से कि हो हम चाहें तो किसी परवेक्षक को वहां पर भेज सकते हैं जो यह तै करे कि नहीं यह बिधायक किसी भी प्रेशर में नहीं है नहीं तो इनको वीडियो के जरिए भी इन से बात कराई ज ख़बर मध्य परदेश के लिए कि मध्य परदेश में कल फ्लोर टेस्ट के बाद यह तैह हो जाएगा कि किसकी सरकार जाएगी और किसकी सरकार आएगी अब एक तरीके से कह सकते हैं जो काम बीजेपी के साथ हुआ था करनाटक में जो काम सुप्रीम कोट ने कर दिया था वही काम कॉंग्रेस के थाजाद फिर सुप्रीम कोट ने कर दिया है वही चीज़ें कोट की तरफ आते मैं आपको ज़रूर बताना चाहूं जो भी दर्शक हम देख रहे हैं कि जस्टिस चंद्रचूर और हेमंद गुपता की पीट जब इस पर सुनभाई कर रही थी तो उसमें एक खरीद फरोक्त के मामले सामने आ सकते हैं यह आरोप लगाए जा सकते हैं उसी आरोप को रोकने के लिए हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द फ्लोर टेस्ट हो जाए तब ही से यह क्यास लगा जा रहे थे कि फैसला जो है वह शिबराज सिंग चोहान के पक्च में आ सकता है कि जो चाह रहे थे कि फ्लोर टेस्ट जल्द से जल्द हो सकता है और आज काफी लंबी बहस चली और बहस में फाइनली यही निसकर्स निकला है कि कल शाम को पांच बजे फ्लोर टेस्स होना है इस बहस के दौरान स्पीकर के जितने भी स्पीकर की ताकत होती है उस पर भी बिल अगर बुला सकते हैं तो किन अधिकारों में बुला सकते हैं अगर इस्तिफा ले सकते हैं तो किन अधिकारों से इस्तिफा ले सकते हैं इन तमाम बहसों के बीच लेकिन जो एक लाइन थी जो मैंने आपको कहा कि इस बैंच ने यही कहा कि आप जल से जल जो है फ्लोर टेस्ट करा लें क्योंकि हमें लगता है कि जितना अप लेट करेंगे उससे ज्यादा खरीद बिक्री पर विदायकों की खरीद बिक्री की खबर आफ बिल्कुल बिल्कुल तो इससे बचने के लिए उनका ये कहना था कि आप जल से शाम को शुकरवार शाम को पांच बजे खतम हो जाएगा और यह तैमान कर चलिए कि कमल लाथ जाएंगे कमल आएंगे यानी कमल यानी बीजेपी की सरकार आएगी यह तैमान कर अब चलिए इंदमोन ने भी आपको सारे आकड़े भी बता दिये हैं बक्रे की मां कब तक खेर म आएगी शायद अब बीजेपी की ही सरकार आएगी नमस्कार